12th physics unit 9 इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ, इसके अंतर्गत आज हम अध्ययन करेंगे उभयनिष्ठ उत्सर्जक परिपथ में N-P-N transistor, common emitter mode में N-P-N ट्रांजिस्टर का प्रवर्धक अर्थात AMPLIFIER के रूप में अनुप्रयोग। इसमें हम पूरी मेथड भी समझेंगे और साथ में धारा लाभ, CURRENT GAIN, वोल्टेज लाभ, VOLTAGE GAIN और प्रतिरोध लाभ, रेजिस्टेंस, RESISTANCE GAIN को भी समझेंगे। और हमारे आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी बजाइए, तो आपको ट्वेल्थ के सारे सिलेबस के नाइन से ट्वेल्थ तक के, आ, PHYSICS और साइंस के वीडियोस यहाँ मिलेंगे। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि प्रवर्धक क्या है, AMPLIFIER क्या है। इस चित्र को मैं बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, बनाना भी सिखा दूंगा। प्रवर्धक या AMPLIFIER क्या है? किसी भी सिग्नल की, ये जैसे आपने निवेशी सिग्नल दिया, इनपुट सिग्नल दिया, तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, आवृत्ति है, ये देखिए, ये, ये फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी देखिए यहाँ बदली नहीं है, तो फ्रीक्वेंसी में कोई परिवर्तन आपने नहीं किया है, लेकिन आपने आयाम अर्थात एम्पलीट्यूड देखिए, एम्पलीट्यूड देखिए यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है, तो आयाम को अगर आप, आ, बढ़ा देते हैं किसी तरीके से या किसी परिपथ की मदद से, तो उसको हम बोलते हैं प्रवर्धक। तो वो युक्ति कहलाती है प्रवर्धक। मतलब अगर आपको प्रवर्धक की परिभाषा देना है तो आप कह सकते हैं कि किसी भी सिग्नल की जो है आवृत्ति में परिवर्तन किए बिना उसके आयाम को बढ़ाना प्रवर्धन कहलाता है। और इस कार्य में प्रयुक्त जो युक्ति होती है या परिपथ होता है उसको हम कहते हैं प्रवर्धक या AMPLIFIER. प्रवर्धक क्या करता है कि प्रत्यावर्ती या परिवर्ती धारा वोल्टता या शक्ति के परिमाण को क्या करता है, बढ़ा देता है। और इसका जो सिद्धांत है वो इस बात पर आधारित है कि जो निवेशी सिग्नल होता है, जैसा कि यहाँ हमने दिया है निवेशी सिग्नल, जिसको आप, जिसका हमें प्रवर्धन करना होता है वो निवेशी सिग्नल है, तो उसके कारण आप आधार धारा में बहुत थोड़ा परिवर्तन करते हैं। देखिए आधार धारा में आप बहुत थोड़ा परिवर्तन करेंगे, अल्प परिवर्तन करेंगे, और उसके परिणाम स्वरूप क्या होगा कि संग्राहक धारा में या कलेक्टर करंट में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो जाता है। मतलब आप, अ, इनपुट के अंदर बेस करंट में बहुत कम चेंज करेंगे और आउटपुट के अंदर कलेक्टर करंट में बहुत ज़्यादा चेंज आ जाएगा। ये इसका प्रिंसिपल है। और जो निवेशी परिपथ है या इनपुट, अ, सर्किट है वो होता है आपका आधार उत्सर्जक परिपथ, मतलब बेस इमीटर सर्किट जो है, ये वाला जो सर्किट है इसको आप बोलते हैं निवेशी परिपथ या इनपुट सर्किट। और इसको हमेशा फॉरवर्ड बायस अर्थात अग्र अभिनति में इस तरीके से रखा जाएगा, मतलब प्लस और माइनस देखिए बैटरी के इस तरीके से होंगे तो ये फॉरवर्ड बायस होगा। और जो आपका, आ, निर्गत परिपथ है, ये, ये आपका निर्गत परिपथ है, तो इसको आप बोलते हैं आउटपुट सर्किट। इस, इसको आप संग्राहक उत्सर्जक परिपथ भी बोलते हैं, मतलब कलेक्टर इमीटर सर्किट भी बोलते हैं। और इसको बैटरी वीसीसी की मदद से आप उत्क्रम अभिनति में रखते हैं, मतलब रिवर्स्ड बायस में रखते हैं। इस तरीके से बैटरी के प्लस माइनस लगाएंगे। तो ये जो निवेशी सिग्नल है वो यहाँ है और निर्गत सिग्नल जो है वो यहाँ आपको प्राप्त होगा। अब मैं इसको अपने तरीके से आपको बताता हूँ कि इसको चित्र को कैसे बनाना है।
तो देखिए सबसे पहले तो आप देखना कि आपको ये ट्रांजिस्टर बना लेना है, और ट्रांजिस्टर में चूंकि ये उभयनिष्ठ उत्सर्जक है, कॉमन एमिटर है, तो ई यहाँ रहेगा नीचे की तरफ, बी इनपुट में रहेगा और सी आउटपुट में रहेगा। तो ये परिपथ इस तरीके से बनाएगा, एक गोला बनाइएगा इस तरीके से आप ट्रांजिस्टर का, ये ट्रांजिस्टर का प्रतीक है, इसको बना लीजिएगा। तो ये बी, ई और सी आपके इस तरीके से आपको इसमें रखना है। उसके बाद आप कोई कोई आ, मतलब चिंता मत कीजिए, उसके बाद का सर्किट आप मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं भी आपको सिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, वैसे तो आपको पता है ये फॉरवर्ड बायस में रखना है, रिवर्स बायस में रखना है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मैं आपको सिखाता हूँ। आप ऐसे N-P-N लिख दीजिएगा और यहाँ ई लिख लीजिए। अब आप ये देखिएगा ई के आपको दोनों मुंह नेगेटिव में छोड़ना है, एन एन नेगेटिव नेगेटिव ऐसे समझिए। मतलब आप ये ई वाली लाइन को इस तरीके से लाइएगा और ये बैटरी के नेगेटिव में छोड़ दीजिएगा, ई वाली लाइन को इस तरीके से इधर लाकर बैटरी के नेगेटिव में छोड़ दीजिएगा। तो आप यहाँ पर इस तरीके से बैटरी बनाइएगा तो इसका नेगेटिव देखिए, ई के दोनों मुंह नेगेटिव बोला मैंने, तो ई का नेगेटिव और यहाँ भी ई का नेगेटिव। अब आपका चित्र बहुत आसानी से बन जाएगा, क्योंकि अगर इधर पॉजिटिव है तो ये वाला बेस का करंट है, तो ये देखिए करंट धन से ही जाता है, तो ये करंट तीर का निशान इस तरीके से लग जाएगा, ठीक है ना। और इधर देखिए ये यहाँ पे प्लस लगा है, इसका मतलब आईसी का तीर इधर लगेगा। तो ये आपका सर्किट क्या हुआ, कंप्लीट होने लगा। यहाँ पर आप ये लोड रेजिस्टेंस लगा दीजिएगा, लोड प्रतिरोध, यहाँ आप इनपुट दीजिएगा, है ना, ये इनपुट आपने एसी का इनपुट दिया, निवेशी सिग्नल, और यहाँ आप आउटपुट लेंगे, ठीक है ना। तो ये चित्र बनाने की टेक्निक तो मैंने आपको बता दी। और दूसरा ये आई बी इधर से आ रहा है तो ये यहाँ तीर का निशान इधर दे दीजिएगा, आईसी भी इधर से आ रहा है तो ये तीर का निशान नीचे की तरफ रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। और ये आई ई बन जाएगा, और ये आई हमेशा आई बी और आई सी का जोड़ होगा, याद रखिएगा, I B plus I C is equal to I E, तो ये तीर का निशान इसमें नीचे की तरफ रहेगा। तो इस तरीके से ये सर्किट आपका पूरा बन जाएगा, ठीक है ना। और ये यहाँ आपने ये बी और ई के बीच का जो वोल्टेज इसके अक्रॉस रहेगा वी बी ई, और सी और ई के बीच के वोल्टेज इसके अक्रॉस रहेगा वी सी। एक बैटरी को आप नाम दे दीजिएगा, जो बेस की बैटरी है वो वी बी बी हो जाएगी और जो कलेक्टर की बैटरी है वो वी सी सी हो जाएगी। तो इस तरीके से आपका नामकरण भी पूरा हो जाएगा। और इसमें खास बात ध्यान रखिएगा कि इसमें आधार को जो है, मतलब ये जो आधार है, बेस है, ये इसको उत्सर्जक अर्थात इमीटर के सापेक्ष कौन से विभव पर रखा गया है, धनात्मक विभव पर रखा गया है। ये देखिए यहाँ पर ये धनात्मक विभव पर आपने रखा है। अब आपके पास में इनपुट में आपके दो चक्र हैं, ये इनपुट में एक ये आपका धनात्मक अर्धचक्र है और एक ऋणात्मक अर्धचक्र है। तो मैं पहले धनात्मक अर्धचक्र से अपनी बात को पूरी आपके सामने रखूँ और वो एकदम स्पष्ट रूप से आपको समझ में आ जाएगी। अभी आपने समझ लिया कि आधार उत्सर्जक के सापेक्ष कौन से विभव पर है, धनात्मक विभव पर है। और आप इनपुट में आप और क्या दे रहे हैं, आप धनात्मक अर्धचक्र ले रहे हैं, मतलब और धन दे रहे हैं यहाँ पर आप इनपुट में। तो फिर आधार उत्सर्जक के सापेक्ष क्या हो जाएगा, पहले से ही धनात्मक है, आपने और धन दे दिया तो ये और अधिक धनात्मक होने वाला है कि नहीं होने वाला है। तो आधार उत्सर्जक के सापेक्ष अधिक धनात्मक हो जाएगा। मतलब निवेशी सिग्नल का जैसे ही आप प्लस देंगे यहाँ पर, तो ये प्लस दिया और ये प्लस दिया तो ये और प्लस हो जाएगा। अरे भाई प्लस का सौ है और आपने प्लस का दस दिया या प्लस का दस दस दिया तो प्लस का एक सौ दस होगा कि नहीं होगा? मतलब आपने क्या किया कि ऑलरेडी आधार उत्सर्जक के सापेक्ष धनात्मक विभव पर है और निवेशी में आपने और धन दे दिया, तो फिर आधार उत्सर्जक के सापेक्ष क्या हो जाएगा, अधिक धनात्मक हो जाएगा। इसी लाइन को देखिए, आधार उत्सर्जक के सापेक्ष धनात्मक विभव पर रखा गया है और आपने निवेशी में और धन इसको दे दिया तो आधार उत्सर्जक के सापेक्ष क्या हो जाएगा, अधिक धनात्मक हो जाएगा। अब मैंने आपको अभी कहा था कि ये इसमें अगर आपने वृद्धि की तो सीधी सीधी ये आधार धारा में क्या होगी, वृद्धि हो जाएगी, मतलब आईबी का मान क्या हो जाएगा, आईबी का मान अधिक हो जाएगा। तो ये आपका आईबी का मान अधिक हो जाएगा और आईबी का मान बढ़ेगा तो आईसी का मान भी क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि इसमें थोड़ी सी वृद्धि कर देने पर इसमें बहुत अधिक वृद्धि हो जाती है, तो आईसी का मान क्या हो गया, बढ़ गया। अब अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद हमने समझ लिया कि अगर आईसी का मान ज़्यादा हो गया तो आईसी का मान अगर ज़्यादा हुआ तो देखिए यहाँ पर अगर मैं इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालता हूँ वीसीई, तो ये होता है VCC minus ICRL, होता है कि नहीं होता है? देखिए आप ये इसके अक्रॉस अगर आप वोल्टेज निकालेंगे तो ये बैटरी के वोल्टेज में से ये वाला वोल्टेज माइनस होगा, तो आईसीआरएल है ना, ये ये वाला वोल्टेज हम जानते हैं ना कि V is equal to I R, तो ये आईसीआरएल है, तो ये जो आईसीआरएल है ये यहाँ माइनस हो जाएगा, तो V C E is equal to होगा V C C minus I C R L. तो ये आपका ये ये जो वोल्टेज है वी सी ई, ये वोल्टेज इस आई सी के मान को, आई सी अधिक हो गया है तो आई सी के मान के अधिक होने से वी सी ई का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि ये मान अगर बढ़ा तो ये घटने वाला मान बढ़ रहा है तो डेफिनेटली ये मान क्या होगा, कम हो जाएगा, तो वी सी ई का मान क्या क्या होगा, कम हो जाएगा। अब आप अगर ध्यान से देखें तो संग्राहक जो है आपका कलेक्टर है वो बैटरी के कौन से सिरे से जुड़ा है, तो आप देखेंगे संग्राहक बैटरी वीसीसी के कौन से सिरे से जुड़ा है, धन सिरे से जुड़ा है, ये आपका ऑब्जर्वेशन है जो यहाँ लिखना है। तो संग्राहक बैटरी वीसीसी के धन सिरे से जुड़ा है, अब ये धन सिरे से जुड़ा है और वीसीई का मान क्या हो गया है, कम हो गया है, तो ये वाली वैल्यू कम धनात्मक हो जाएगी। तो आपका जो संग्राहक है, संग्राहक का ये वाला जो संग्राहक है वो कम धनात्मक यहाँ हो जाएगा। अब इसको अगर वो कम धनात्मक हो गया तो कम धनात्मक का मतलब ये है कि संग्राहक के कम धनात्मक होने का मतलब है कि वो अपने प्रारंभिक मान के सापेक्ष ऋणात्मक हो गया, तो फिर आपको जो सिग्नल मिलने वाला है वो आपको ऋणात्मक निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा, मतलब कम धनात्मक पर ही हो जाएगा ऋणात्मक। अब मैं आपको इसको पूरा एक ट्रिकी अंदाज में बताता हूं, आप इसको सीख लीजिएगा कि जैसे आपने कहा कि यहाँ आपने प्लस दिया तो ये तो ऑलरेडी प्लस आपने यहाँ पर निवे, निवेशी सिग्नल में प्लस दिया है, ऑलरेडी प्लस है, तो फिर क्या होगा, आधार उत्सर्जक के सापेक्ष क्या हो गया, अधिक धनात्मक हो गया, अधिक धनात्मक होने से आईबी बढ़ गया, आईबी के बढ़ने से आईसी बढ़ गया, तो संग्राहक धारा आईसी का मान भी अधिक हो गया। देखिए अधिक धनात्मक तो ये अधिक हो गया, ठीक है।
अब इसके अधिक होने से यहाँ पर क्या हो गया, वीसी का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इसके अधिक होने से वीसीई कम हो गया। अब वीसीई जो है, वीसीई कम हो गया। अब संग्राहक बैटरी के कौन से सिरे से जुड़ा है, धन सिरे से जुड़ा है ना। तो यहाँ पर ये देखिए कम शब्द यहाँ से आ रहा है और धन यहाँ से हो गया, तो ये कम धनात्मक हो जाएगा, मतलब संग्राहक कम धनात्मक हो गया। और मैंने अभी आपको समझाया है कि कम धनात्मक होने का मतलब है कि अपने प्रारंभिक मान के सापेक्ष क्या हो गया, ऋणात्मक हो गया, तो ये ऋणात्मक निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा। तो कम धनात्मक पर ऋणात्मक सिग्नल मिलेगा आपको, ठीक है। अब देखिए, अब इसी को बस आप कॉपी करते चलना है, मतलब एक बार आपने यहाँ लिख दिया तो कुछ शब्दों का परिवर्तन होकर निवेशी सिग्नल के ऋणात्मक अर्धचक्र में आप चले जाएंगे, ठीक है। तो देखिए अपन कैसे जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए ये शब्दों का ही हेरफेर होना है, अधिक की जगह कम हो जाएगा, कम की जगह अधिक हो जाएगा, धनात्मक की जगह ऋणात्मक हो जाएगा, और ये पूरा का पूरा कॉपी किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको समझाते हुए चलता हूँ। तो निवेशी सिग्नल के ऋणात्मक अर्धचक्र में क्या हुआ कि जो आधार है वो उत्सर्जक के सापेक्ष कम धनात्मक हो जाएगा, क्योंकि वो पहले तो धनात्मक था, ठीक है। आपने यहाँ ऋण दे दिया, तो यहाँ ऋण देने से क्या होगा, ये कम धनात्मक हो जाएगा। अरे भाई अगर आप जो है आ, प्लस का सौ लेकर माइनस का दस देंगे तो प्लस का नब्बे ही बचेगा ना, तो ये कम धनात्मक हो जाएगा, ठीक है ना। तो पहले ये अधिक धनात्मक था, अब ये कम धनात्मक हो गया। इसके कम धनात्मक होने से आई बी क्या हो जाएगा, आई बी क्या होगा, कम होगा, तो आई सी भी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने संग्राहक धारा आई सी का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब आपका सूत्र तो वही लेना है, वी सी बराबर V C minus I C R L. अगर आई सी आपका कम हो गया तो क्या होगा, वी सी का मान अधिक हो जाएगा। देखिए शब्दों का हेरफेर देखिए, अधिक धनात्मक कम धनात्मक, तो जहां ये देखिए अधिक ये कम, ये अधिक तो ये कम, ये कम तो ये अधिक, ठीक है ना, आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से आपका वीसी का मान क्या हो जाएगा, वीसी का मान अधिक हो जाएगा। अब संग्राहक बैटरी वीसीसी के कौन से सिरे जुड़ा है, धन सिरे से ही जुड़ा है, तो वो क्या हो जाएगा, अधिक धनात्मक हो जाएगा। तो ये आपका देखिए संग्राहक बैटरी के धन सिरे से ही जुड़ा है, अब वो अधिक धनात्मक क्यों हो जाएगा, क्योंकि संग्राहक अधिक धनात्मक मतलब वो प्रारंभिक मान के सापेक्ष अधिक धनात्मक हो जाएगा, तो ये अधिक धनात्मक हो गया। और अधिक धनात्मक हो गया तो आपको कौन सा सिग्नल मिलेगा, धनात्मक निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा। तो जो चेंजेस है वो आप देख लीजिए, ये अधिक धनात्मक पर धनात्मक निर्गत सिग्नल है और कम धनात्मक पर ऋणात्मक निर्गत सिग्नल है, ये ध्यान रखिएगा। ये देखिए अधिक धनात्मक तो ये कम धनात्मक है ना, धनात्मक तो रहेगा पर यहाँ अधिक रहेगा, यहाँ कम रहेगा। और यहाँ अधिक धनात्मक होने से आईसी अधिक होगा, यहाँ आईसी कम होगा। अब जब यहाँ आईसी अधिक होगा तो वीसी कम हो जाएगा, यहाँ आईसी कम है तो वीसी क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। अब ये ये तो ऑब्जर्वेशन दोनों जगह के संग्राहक बैटरी के धन सिरे से जुड़ा है, लेकिन यहाँ चूंकि वीसीई का मान कम हो गया तो वो कम धनात्मक हो जाएगा, यहाँ वीसीई का मान अधिक हो गया तो वो अधिक धनात्मक हो जाएगा। कम धनात्मक पर सिग्नल ऋणात्मक मिलेगा, अधिक धनात्मक पर सिग्नल धनात्मक ही प्राप्त होगा। तो इस तरीके से आपको एक बार जो है वो इनपुट में जब आपने धन दिया तो आउटपुट में आपको ऋण मिल रहा है, इनपुट में आपने ऋण दिया तो आउटपुट में आपको धन मिल रहा है। मतलब क्या हुआ कि उभयनिष्ठ उत्सर्जक परिपथ में हमने एक बात समझ ली कि जो निवेशी सिग्नल है और निर्गत सिग्नल है वो विपरीत कला में है।
मतलब उनमें 180 डिग्री का कलांतर है। ये ऊपर है तो ये नीचे है, ये नीचे है तो ये ऊपर है, मतलब विपरीत कला में है। और मतलब हमने समझा कि जब आप धनात्मक अर्धचक्र में जाते हैं तो ऋणात्मक निर्गत सिग्नल मिलता है, और ऋणात्मक अर्धचक्र में जाते हैं तो धनात्मक निर्गत सिग्नल मिलता है। मतलब इनमें 180 डिग्री का क्या है, इनमें 180 डिग्री का क्या है, कलांतर है। अब मैं आपको धारा लाभ, वोल्टेज लाभ और प्रतिरोध लाभ पर आता हूं। आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी बजाइए। तो चलिए अब हम बात करेंगे धारा लाभ की। अब लाभ हो रहा है, कहाँ हो रहा है? यहाँ हो रहा है। कहाँ से हो रहा है? यहाँ से हो रहा है। तो याद रखिएगा कि जो लाभ होता है वो आउटपुट में मिलता है। तो आउटपुट में कौन है? आईसी। इनपुट में कौन है? आईबी। तो संग्राहक धारा में परिवर्तन मतलब आउटपुट की धारा में परिवर्तन मतलब डेल्टा आईसी, और आधार धारा में परिवर्तन मतलब डेल्टा आईबी के अनुपात को आप कहेंगे, ये बी आप यहाँ नीचे लिख लीजिएगा, तो इसके अनुपात को हम कहेंगे धारा लाभ। तो ये हो जाएगा आपका धारा लाभ जो है वो बीटा से व्यक्त करेंगे, और ये हो जाएगा आपका delta IC upon delta IB. और ये जो आपका वोल्टेज है वीसीई, ये इस समय कांस्टेंट रह माना गया है। तो delta IC upon delta IB, तो ये आपका हो जाएगा धारा लाभ। मतलब संग्राहक धारा में परिवर्तन और आधार धारा में परिवर्तन के अनुपात को धारा लाभ कहते हैं। ये एसी में ऐसा है, अगर आप डीसी लेते तो फिर परिवर्तन आपको नहीं लगाना पड़ता, ठीक है ना। तो ये आपका हो गया धारा लाभ। अब अब ये आप समझ गए कि हमेशा ये आउटपुट अपान इनपुट ही रहेगा। चलिए अब धारा लाभ के बाद लेते हैं प्रतिरोध लाभ। प्रतिरोध लाभ मतलब निर्गत प्रतिरोध में चेंज, निर्गत प्रतिरोध में चेंज और निवेशी प्रतिरोध में चेंज के अनुपात को प्रतिरोध लाभ कहते हैं। मतलब R output upon R input, ये हो जाएगा आपका प्रतिरोध लाभ। इसमें परिवर्तन शब्द नहीं लिखना है, ठीक है ना। अब वोल्टेज लाभ, अब चूंकि धारा में परिवर्तन हुआ तो वोल्टेज में भी परिवर्तन हुआ है, तो निर्गत वोल्टेज या वोल्टता में परिवर्तन, तो देखिए ये हो गया डेल्टा वीसीई, और आधार वोल्टता में परिवर्तन मतलब डेल्टा वीबीई के अनुपात को क्या कहते हैं अपन, वोल्टेज लाभ कहते हैं। तो ये वोल्टेज लाभ आपका हो जाएगा delta VCE upon delta VBE, ये वोल्टेज लाभ हो गया। तो याद रखिएगा कि ये सारे के सारे लाभ ही हो रहे हैं, मतलब इनपुट से आउटपुट में हमेशा लाभ ही होता है, याद रखना आप, ठीक है ना। तो कभी-कभी एक क्वेश्चन आता है कि इसमें आ, कौन सा प्रतिरोध ज़्यादा होता है, निर्गत की निवेशी, तो निर्गत प्रतिरोध ज़्यादा होता है। कौन सी धारा ज़्यादा होती है, निर्गत धारा ज़्यादा है। कौन सा वोल्टेज ज़्यादा है, निर्गत वोल्टेज ज़्यादा है। कौन सी शक्ति ज़्यादा है, निर्गत शक्ति ज़्यादा है। मतलब आउटपुट में आपको हमेशा ज़्यादा ही ज़्यादा बताना है। तो चलिए अब हम इनमें अगर रिलेशन लेना चाहेंगे इनमें क्या संबंध है, तो अगर आप वोल्टेज लाभ से स्टार्ट करें तो ये वोल्टेज लाभ है, तो डेल्टा वी सी ई, तो ये देखिए आप डेल्टा वी सी को आप ऐसा लिख सकते हैं R delta I C, R output delta I C, V is equal to R I से, और यहाँ भी आप V is equal to R I से ऐसा कर लीजिए R input delta I B, समझने के लिए, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा R O delta I C upon R I delta I B. अब R O upon R I को देखिए क्या है, ये तो प्रतिरोध लाभ है, और delta I C upon delta I B क्या है, ये धारा लाभ है। तो वोल्टेज लाभ क्या हुआ, ये देखिए ये बन गया ए आर और ये बन गया बीटा, तो ए आर इंटू बीटा हुआ। इसका मतलब जो है वोल्टेज लाभ जो है वो प्रतिरोध लाभ और धारा लाभ के गुणा के बराबर होता है। समझने के लिए ये भी V is equal to R I है ना, अगर आप याद रखना चाहें तो। तो ये आपका क्या हो जाएगा, वोल्टेज लाभ हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप P is equal to V I से अगर V में I का गुणा कर देंगे तो वो शक्ति लाभ भी आपको प्राप्त हो जाएगा। तो 12 फिजिक्स के पूरे एनसीईआरटी सिलेबस के लगभग सभी वीडियो चैनल पर अपलोड हैं और वीडियो आगे अपलोड होने वाले हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी बजाइए। धन्यवाद।